गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जैसा आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज हम पढ़ेंगे अपना नया चैप्टर आगरा बाज़ार, जो कि एक ड्रामा है, ठीक है। और इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है हबीब तनवीर साहब ने। तो हमारी वीडियो का पैटर्न सेम रहेगा। पहले हम लोग ये जानेंगे कि ड्रामा किसे कहते हैं, उसके बाद हम लोग हबीब तनवीर साहब के बारे में पढ़ेंगे और फिर अपना ड्रामा पढ़ के क्वेश्चन आंसर देख के वीडियो को फिनिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ड्रामा ड्रामा यूनानी लफ्ज़ से निकला है, है ना। ये यूनानी लफ्ज़ है जिसके क्या मायने हैं? करना। अदब में ये ऐसे सिन्फ है जिसमें किरदारों, मकालमों और मनाजिर के ज़रिए किसी कहानी को पेश किया जाता है। कदीम हिंदुस्तान में संस्कृत काव्य में भी इसकी रवायत बहुत मज़बूत थी और इसको नाट्य कहा जाता था। आगे बात समझ में कि जो ड्रामा लफ्ज़ हम बोलते हैं ना, ड्रामा, ये किसका है? ये यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मायने है करना। करना यानी करके दिखाना, ठीक है। अभी तक आपने अदब की जो जो सिन्फ पढ़ी, जैसे नॉवेल हो गई, दास्तान हो गया, अफसाना हो गया, है ना, तो ये सब क्या, इन सब में कहानियाँ हैं लेकिन वो लिखी हुई हैं, आपको उन्हें पढ़ना पड़ेगा। जबकि आप ड्रामे की बात करते हैं तो वो आपको क्या है, उसे करके दिखाया जाता है, ओके। अब देखिए आगे लिखते हैं ना, इसका मतलब क्या है कि करके दिखाना है ना। तो इसमें किरदार होंगे, मकालमा हो गए यानी डायलॉग्स होंगे और उसके बाद वो चीज़ आपको करके दिखाई जाएगी। तो कहते हैं संस्कृत में ये आ, क्या होती थी, काव्य होता था जिसमें नाट्य शास्त्र किया जाता था, है ना। नाट्य शास्त्र आपने सुना होगा, यानी ड्रामा जिसमें लोग करके दिखाते थे। लिखते हैं अरस्तु ने ड्रामे को ज़िंदगी की नक्काली कहा है। नक्काली मतलब कि हम किसी की नकल कर रहे हैं, तो ये ज़िंदगी की नकल ही तो है, ठीक है। दास्तान, नॉवेल और अफसाने के मुकाबले में ड्रामा इस लिहाज से हकीकत के करीब तर होता है क्योंकि इसमें जो लफ्ज़ हैं उसके साथ साथ किरदार, उनकी बोलचाल और ज़िंदगी के मनाजिर भी देखने वालों के सामने आ जाते हैं। अभी तक क्या होता है, अगर आपने अफसाना, नॉवेल, ड्रामा कुछ भी पढ़ा है तो उसमें, सॉरी दास्तान, तो उसमें आपको क्या है कि सिर्फ लफ्ज़ हैं आपके सामने, बाकी चीज़ें आपको इमेजिन करनी है, ठीक है। जबकि ड्रामे में क्या होता है कि आपको लफ्ज़ तो हैं ही साथ में, अल्फाज तो हैं ही, उनके अलावा उनको कैसे पेश किया जाए, कैसे बोला जाए, ये चीज़ें भी आपको दिखाई जा रही हैं, ठीक है। डायलॉग्स बोले जा रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा मंज़र भी होता है, यानी कि वो चीज़ करके भी दिखाई जाती है कि अगर हवा चल रही है तो वहाँ पे दिखाएंगे कि भाई हवा चल रही है, ठीक है। किरदारों की ज़हनी और जज्बाती कश्मकश को मकालमे और आवाज़ के उतार चढ़ाव के ज़रिए पेश किया जाता है। जैसे कोई गुस्से में होगा तो तेज़ आवाज़ में बोलेगा, है ना। अगर वो प्यार में है नरमी से बोलेगा, ठीक है। मम्मा अगर दिखाएंगे, मम्मा का रोल होगा तो मम्मा कैसे अपने बच्चों से आराम से बात करेंगी, है ना। अगर जैसे कोई गुस्से वाला रोल है तो उसमें क्या होगा कि बहुत सख्त आवाज़ में बात की जाएगी।
ड्रामा बुनियादी तौर पर स्टेज की चीज़ है, लेकिन ऐसे भी ड्रामे लिखे गए हैं और लिखे जाते हैं जो सिर्फ सुनने और पढ़ने के लिए होते हैं, है ना। यानी जो ड्रामे पढ़े जाते हैं, जो स्टेज पे प्ले नहीं किए जाते, तो लिखते हैं होते हैं जो पढ़े जाते हैं ना। रेडियो की वजह से ड्रामों की मकबूलियत में इजाफ़ा हुआ है और टेलीविज़न पर जिस तरह के प्रोग्राम सबसे ज़्यादा पेश किए जाते हैं उनका ताल्लुक़ किसी न किसी तरह के ड्रामे के सिम्त से ही होता है, ठीक है ना। ये बात भी क्लियर हो गई कि जो रेडियो पे पढ़े जाते हैं वो भी ड्रामे होते हैं और जो हम लोग सीरियल देखते हैं ना, वो गोपी वो वाला कौन सा सीरियल था, साथ निभाना साथिया ना, वो सब भी क्या है, वो सब भी ड्रामे के ही ज़ेल में आते हैं, ठीक है। आगे आ जाते हैं, लिखते हैं अरस्तु ने ड्रामे के अज्ज़ाए तरकीबी में छः चीज़ों को ज़रूरी करार दिया है, जिसमें एक है किस्सा, किरदार, मकालमा, ख़याल, आराइश और संगीत, है ना। ये छः चीज़ें अरस्तु ने बताई हैं कि ड्रामे के लिए ज़रूरी हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर ड्रामे में संगीत या मौसीकी का उंसुर हो, यानी हर ड्रामे में आपको संगीत मिलेगी या मौसीकी मिलेगी ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है। प्लाट, किरदार, मकालमों और मरकज़ी ख़याल का होना अलबत्ता ज़रूरी है, यानी इन चीज़ों का होना लाज़मी है। इसके अलावा बाकी चीज़ें हो भी सकती हैं और नहीं भी, वो अरस्तु ने अपने तौर पर ख़याल किया है, ठीक है। आगे लिखते हैं, ड्रामे की कामयाबी के लिए ये ज़रूरी है कि उसके वाक़यात की कड़ियाँ इस तरह से मिलाई जाएँ कि वो नुक्ता उरूज तक पहुँच सकें और नाज़रीन की तवज्जो एक नुक्ता या ख़याल पर मज़कूर हो जाए, यानी कि इसमें भी ना उतार चढ़ाव, ट्रेजेडी, ये चीज़ें होनी चाहिए, तभी तो ही आप इंटरेस्ट लेंगे, अदरवाइज़ कोई इंटरेस्ट क्यों लेगा, राइट। आगे चलते हैं, लिखते हैं, इसके बाद ड्रामा अंजाम की तरफ बढ़ता है। वाक़यात से जो नताइज बरामद यानी जो नतीजा बरामद होता है वो अंजाम के ज़ेर पेश कर दिया जाता है। हक और बातिल और खैर और शर की कश्मकश, बुनियादी इंसान अकदार और समाज, कौमी सियासी मसाइल, है ना, को ड्रामे में पेश किया जाता है। अब यहाँ पे आपको बता दिया गया है कि हमें ड्रामा किस तरह से होना चाहिए हमारा, ठीक है, कि भाई कैसे उतार चढ़ाव होंगे, ठीक, कैसे लफ्ज़ों को वो पेश करेंगे, क्या उसका आ, हम कह सकते हैं स्टोरी होगी, है ना, ये सारी चीज़ें इन्होंने इसमें बताई हैं। आगे लिखते हैं, उर्दू में ड्रामे का आगाज़ वाजिद अली शाह के ज़माने में उनके ड्रामे ड्रामे राधा कन्हैया से हुआ, ठीक है। यानी अगर हम बात करें कि उर्दू में ड्रामे का आगाज़ कब से माना जाता है तो वाजिद अली शाह के ज़माने से माना जाता है, जिन्होंने राधा कन्हैया ड्रामा लिखा था। अमानत की इंद्र सभा भी इसी ज़माने में लिखी गई थी, जो बेहद मकबूल हुई थी। इंद्र सभा के असरात से पारसी थिएटर, अब देखिए इंद्र सभा जो है ये भी आपका एक ड्रामा है, इसके ही आगाज़ के बाद, इसकी मकबूलियत के बाद पारसी थिएटर भी खुला था, है ना, और पारसी थिएटर में डांस वगैरह का भी सिस्टम शुरू हो गया था। देखिए लिखा हुआ भी है, इंद्र सभा के असरात से पारसी थिएटर में भी रक्स और मौसीकी का ख़ास ज़ोर रहा, ठीक है। आ, क्योंकि इंद्र सभा जो ड्रामा है उसमें क्या है, मेन यही तो चीज़ है ना, राजा इंद्र की सभा लगी हुई है और उसमें जो आपकी चार परियां हैं वो क्या कर रही हैं, डांस करके दिखा रही हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, एक एक करके चारों करती हैं डांस।
उन्नीसवीं सदी के आखिर और बीसवीं सदी के आगाज़ में उर्दू थिएटर ने बहुत तरक्की की और आगा हश्र काश्मीरी के ड्रामे बहुत मकबूल हुए या मशहूर हुए, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि उस दौर में क्या हुआ, आगा हश्र काश्मीरी भी ड्रामे लिख रहे थे, ठीक है। तो उनके ड्रामे भी बहुत ज़्यादा मकबूल हुए क्योंकि उस वक्त टीवी वगैरह तो होती नहीं थी, तो यही जो स्टेज प्ले होता है यही चीज़ें बहुत फेमस रहती थी, ठीक है। इसके बाद इम्तियाज़ अली ताज, डॉक्टर सा डॉक्टर सैयद आबिद हुसैन, प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब, है ना, इश्तियाक़ हुसैन कुरैशी, फ़ज़लुर रहमान, मोहम्मद हसन, हबीब तनवीर और इब्राहिम यूसुफ, ये जो है कुछ आपके ड्रामा निगारों के नाम दिए गए हैं, ठीक है। तो इन सबने इन सबने भी क्या किए, ड्रामे लिखे। यूसुफ ने भी ड्रामा निगारी पर खुसूसी तवज्जो दी। कृष्ण चंद, सादा हसन मंटो, राजेंद्र सिंह बेदी, रेवती सिंह शर्मा और यहाँ पे करतन सिंह हैं, इन्होंने भी रेडियो ड्रामे लिखे और ड्रामा निगारी की रवायत को मज़ीद इस्तेहकाम बख्शा, यानी कि उसे मज़ीद तरक्की बख्शी, ठीक है। तो अब हम लोग पढ़ेंगे हबीब तनवीर के बारे में और उसके बाद अपना ड्रामा देख के वीडियो को फिनिश करेंगे।
अब हम पढ़ते हैं हबीब तनवीर के बारे में। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि ये 1923 में पैदा हुए थे और 2009 में इनकी वफ़ात हो गई थी। तो कहते हैं हबीब तनवीर का असल नाम हबीब अहमद ख़ान है और तनवीर उनका तखल्लुस है। ठीक है, लिखते हैं अदबी और सकाफ़ती दुनिया में वो हबीब तनवीर के नाम से जाने जाते हैं। यानी आजकल अगर हम से कोई पूछेगा कि भाई ये कौन साहब हैं, है ना, या ये ड्रामा जो है आगरा बाज़ार किसने लिखा है, तो हम सब उनका असली नाम हबीब अहमद ख़ान ना लेके क्या कहते हैं, हबीब तनवीर कहते हैं कि भाई हबीब तनवीर ने ये लिखा है। ठीक है, तो कहते हैं कि अदबी दुनिया में या सकाफ़ती दुनिया में वो किस नाम से जाने जाते हैं, हबीब तनवीर के नाम से ही जाने जाते हैं। आगे लिखते हैं नागपुर यूनिवर्सिटी से बीए करके आ, करने के बाद ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजिम मुलाजिम हो गए थे। यानी कि उन्होंने क्या करा था, नागपुर से उन्होंने नागपुर की यूनिवर्सिटी से उन्होंने बीए कर लिया था और उसके बाद ऑल इंडिया रेडियो में उन्होंने जॉब की। ठीक है, लिखते हैं इब्तिदा में उन्होंने फ़िल्मी गीत और मकालमे लिखे। ठीक है, यानी उन्होंने पिक्चर्स के डायलॉग्स और गीत वगैरह शुरू में लिखे, लेकिन बाद में क्या हुआ, फिर उन्होंने वो छोड़ दिया था, है ना। लिखते हैं फिर कसीदा ज़ैदी के आ, हाँ कसीदा ज़ैदी के हिंदुस्तानी थिएटर में शामिल हो गए। लंदन और जर्मनी के ड्रामों की तकमील पर महारत हासिल की। ठीक है, यानी लंदन के और जर्मन के जो ड्रामे होते हैं वो किस तरह से लिखे हुए होते हैं उसको उन्होंने एनालाइज़ करा, पढ़ा और उसी आ, मतलब हम कहते हैं पैटर्न पे अपने ड्रामे लिखना उन्होंने शुरू करे। हबीब तनवीर ने बहुत से उर्दू ड्रामे लिखे जिन्हें बहुत से मशरक़ी और मगरबी मुल्कों में स्टेज किया गया। यानी कि उन्होंने बहुत सारे उर्दू में ड्रामे लिखे थे जो मशरक़ी और मगरबी यानी कि बाहर के ममालिक में भी क्या किया गया है, उन्हें स्टेज किया गया है। स्टेज करना यानी कि उन्हें प्ले करना यानी खेल के दिखाना, राइट। आगे चलते हैं, उनमें अब आपको बता देते हैं कि कौन कौन से उनके ड्रामे हैं जो स्टेज प्ले किए गए हैं। सात पैसे, चरणदास चोर, है ना,
हरमा की माँ, अब यहाँ हरमा की माँ जो है ये भी उनका कोई ड्रामा ही है। सारे आगरा बाज़ार ये उनका सबसे फ़ेमस ड्रामा है। वैसे तो उनके सारे ही ड्रामे फ़ेमस है, लेकिन ये अदब में एक अलग ही अपना मुकाम रखता है है ना। आगे चलते देखिए यहाँ लिखा हुआ है शाहजहाँपुर की शांति बाई, है ना, ये यूपी में एक जगह है शाहजहाँपुर, वहाँ की शांति बाई कोई रही होंगी, उनके ऊपर उन्होंने एक ड्रामा लिखा है, मिट्टी की गाड़ी। इसके बाद मेरे बाद बहुत से बहुत मशहूर हैं, ये कुछ जो उनके ड्रामे हैं जो बहुत ज़्यादा मशहूर हैं जो आपको बताए गए हैं। उनका एक बड़ा कारनामा ये भी है कि अपने ड्रामों के ज़रिए उन्होंने छत्तीसगढ़ के लोक कलाकारों को कौमी सतह पर रोशनास कराया। यानी छत्तीसगढ़ के जो लोक कलाकार थे, यानी जो लोकल हम कहते हैं एक्टर थे, उनको क्या करा, उन्हें कौमी सतह पर लाए, यानी उन्हें दुनिया से रोश मतलब मिलवाया, है ना, एक कौमी लेवल पर उन्हें रोशनास कराया, ठीक है। जो छुपे हुए थे वो सामने निकल के आए। लिखते हैं आगे, हबीब तनवीर को कौमी और बैनुल कौमी सतह पर कई एज़ाज़ों से नवाजा गया है, यानी उन्हें कौमी यानी देश में और बैनुल कौमी यानी इंटरनेशनल, है ना, कई इनाम वगैरह मिले हैं। तो लिखते हैं हुकूमत फ़्रांस ने उनको अपने सवाने लिखने के लिए स्कॉलरशिप दी थी, ठीक है। हुकूमत फ़्रांस ने कहा था कि तुम आ, अपने सवान मतलब मेरी सवाने लिखो जिसकी वजह से मैं तुम्हें स्कॉलरशिप भी दूंगा, ठीक है। लिखते हैं हिंदी, बंगाली, मराठी और यूपी और यू हाँ यूरोप की कई ज़बानों में उन्होंने ड्रामे तर्जुमे हो चुके हैं, यानी उनके जो ड्रामे हैं वो हिंदी, बंगाली, मराठी और कई ज़बानों में भी तर्जुमे हो चुके हैं, ठीक है। अभी हमारा आगरा बाज़ार ड्रामा है ये, बेटा देखिए ड्रामा ही बहुत बड़ा सा है, ठीक है। तो ये मुश्किल अल्फाज हैं, इन्हें आप लोग देख लीजिएगा, कोई बहुत बड़ा मसला नहीं है, ठीक है। अब हम ड्रामे का खुलासा पढ़ेंगे, इसमें भी हमें दो एक्ट पढ़ना है, ठीक है। तो पहला एक्ट जो शुरू होता है उसमें बताते हैं कि दो फरी दो फ़कीर हैं, एक हाथ में कशकोल और तस्बीह और दूसरे हाथ में क्या है, डंडा और लोहे का एक कटोरे, सॉरी लोहे के कड़े लिए हुए स्टेज पर आकर शहर आशोब गाते हैं। यानी अब क्या कहने का मतलब है, दो फ़कीर आते हैं क्योंकि अब ये स्टेज प्ले हो रहा है, ठीक है, तो ये लिखा भी उसी हिसाब से ही गया है। तो कहते हैं कि दो फ़कीर हैं जो हाथ में आ, आ, वो होता है ना, क्या बोलते हैं वो धुआं वगैरह निकालने वाला और तस्बीह वगैरह इस तरह की चीज़ें हाथ में पकड़े हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है दूसरे हाथ में डंडा है और लोहे के कड़े हैं जो म्यूज़िक का काम कर, मतलब हम कहते हैं मौसीकी के इंस्ट्रूमेंट का काम करते हैं ना, वो बजाते हुए वो आते हैं और शहर आशोब गाते हैं। शहर आशोब मतलब होता है कि कोई ऐसी नज़्म या हम कहते हैं जनरली शहर आशोब कसीदे के फॉर्म में होता है, है ना। तो ये क्या होता है, इसमें किसी भी शहर की खस्ता हाली को बयान किया जाता है, यानी उस शहर की हालत बहुत बदतर है, ठीक है। इसको बताया जाता है कि वहाँ पे लोग भूखे सो रहे हैं, वहाँ की हालत बहुत ख़राब है, तो वही चीज़ वो लोग आके गाते हैं और नज़म पढ़कर बाहर चले जाते हैं। पर्दा उठता है, बाज़ार पर अजब बेरौनकी है, फेरी वाले आवाज़ लगाते हैं लेकिन कहीं कोई सुनवाई नहीं होती।
है ना? यानी अब क्या है, वो लोग शहर आशुब गा के चले जाते हैं। शहर आशुब का भी मैंने आपको बताया मतलब कि भाई शहर जो है, शहर की जो हालत है वो कैसी खस्ता है। तो उसको ही दिखा रहे हैं कि भाई बाज़ार है लेकिन बाज़ार में रौनक नहीं है। क्यों? क्योंकि लोगों के पास पैसे ही नहीं है। जब पैसे नहीं है तो वो कोई चीज़ कैसे ख़रीदेंगे, है ना? तो यही चीज़ क्या दिखाती है कि शहर की खस्ता हाली को दिखाती है, ठीक है? कि बाज़ार में अगर आप देखें पर्दा उठता है तो बेरौनक ही है, क्योंकि फेरी वाले आवाज़ तो लगाते हैं लेकिन उनकी आवाज़ की कोई सुनवाई नहीं है। यानी उनकी आवाज़ सुन के ना तो बच्चे दौड़ रहे हैं ना फिर बूढ़े दौड़ रहे हैं, है ना? अगर बाज़ार गर्म होता है तो उसमें क्या है कि हर दुकान पे भीड़ लगी हुई है, ठीक है। लड्डू वाला आवाज़ लगाता है, ढेले के छः लड्डू, ठीक है, हमसे सस्ता कोई न बेचे, खाकर देखो मियाँ तिल के लड्डू। ये अब वो क्या कर रहा है, आवाज़ लगा रहा है। आपने भी देखा होगा भाई सब्ज़ी वाले आते हैं या कोई फल वाले आते हैं या कुछ, तो वो अपना कुछ एक पर्टिकुलर वर्ड बना लेते हैं। वो जैसे आजकल दिल्ली में, अब तो यूपी वगैरह में भी आने लगे, वो नान खटाई वाले आते हैं, तो क्या कहते हैं, मेरठ की मशहूर नान खटाई है ना, तो उसमें वो गब्बर सांबा इन सब की आवाज़ें वगैरह लगा देते हैं। तो क्या वो उनके आ, उन पे म्यूज़िक लगी होती है जिससे आपको पता चल जाता है। सिर्फ म्यूज़िक की आवाज़ भी अगर आपके कानों में आती है तो आपको पता चल जाता है कि भाई वही अंकल आए हैं, है ना, और आप दौड़ते हैं लेने के लिए। तो इसी तरह से वहाँ पे भी जो बाज़ार में दो दुकानदार हैं उन्होंने भी अपना कुछ ना कुछ आ, हम कहते हैं कोटेशन बना रखी है, ठीक है। उन्होंने क्या कहा है, धेले के छः लड्डू, हमसे सस्ता कोई ना बेचे, है ना, खाकर देखो मियाँ तिल के लड्डू। लिखते हैं मिश्री की तरह मीठे हैं, तरबूज वाला आवाज़ लगाता है। अब ये इन्होंने बोल दिया कि कैसे मिश्री की तरह मीठे हैं। अब तरबूज वाला आवाज़ क्या लगाता है, ठंडा तरबूज, ठंडा तरबूज, जिगर की प्यास बुझाने वाला, दिल की गर्मी निकालने वाला ठंडा तरबूज, ठीक है। उसकी आवाज़ की तरफ कोई तवज्जो नहीं देता। ककड़ी वाला दमड़ी की चार ककड़ियाँ बेचने की आवाज़ लगाता है, ठीक है। अच्छा भी आप दमड़ी धेले ये सब समझ रहे होंगे ना, तो आपको लग रहा होगा मैम ये क्या कह रही हैं, धेला धेले की कोई चीज़ मिलती थोड़ी ना है। बेटा ये पहले ना पैसे के ही टाइप हुआ करते थे, दमड़ी धेला आना, है ना, ये सब। आप अपने पेरेंट्स से पूछिएगा कि ये क्या होते थे, वो आपको बता देंगे कि हमारी मैम ने आज हमें पढ़ाया कि ये धेला दमड़ी है ना, तो वो आपको ये एक्सप्लेन करेंगे बढ़िया से, ठीक है। आगे चलते हैं, तो ककड़ी वाला भी आवाज़ लगा रहा है कि भाई दमड़ी की चार ककड़ियाँ ले लो, है ना। अब देखिए उसकी आवाज़ से भी कोई नहीं सुनता है ना। अब कान मैलिया आया है। कान मैलिया वो जो आपने देखा होगा कान वगैरह साफ़ करते हैं, दांत वात साफ़ करते हैं, ठीक है। आजकल तो डेंटिस्ट और आपके एयर वाले अलग अलग डॉक्टर हो गए, पहले डॉक्टर इतने ज़्यादा फेमस नहीं हुआ करते थे, इन्हीं से ही लोग अपने दांत वात साफ़ करवा लेते थे, किलवा लेते थे। जैसे किसी के दांत में दर्द हो रहा है तो वो डेंटिस्ट के पास नहीं आता था, वो इनसे ही किलवा लेता था। तो देखिए लिखता है कान मैलिया आवाज़ लगाता है कि दांत किलवा लो, कान का मैल निकलवा लो, है ना।
एक छदाम दो काम, ठीक है, एक छदाम यानी एक दाम दोगे और उसमें क्या हो जाएगा तुम्हारे दो काम हो जाएँगे, ठीक है। पान वाला आवाज़ लगाता है, आओ बाबूजी पान खाओ, मुँह रचाओ, है ना, इलायची कतरी डाली है, ठीक है। तो अब वो क्या कह रहा है, वो इलायची कतरा डालने को कह रहा है, मतलब सब अपने अपने तारीफ़ें अपने अपने उसमें क्या कर रहे हैं, बयान कर रहे हैं, क्योंकि ये स्टेज प्ले हो रहा है तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें दिखाई जा रही हैं। तो आवाज़ क्या लगा रहा है वो भाई, इलायची कतर डाली इलायची। पतंग वाले की दुकान बंद है, कुछ लोग दाखिल होते हैं। अब यहाँ मार्केट में कुछ लोग एंटर कर रहे हैं। ककड़ी वाला आवाज़ लगाकर उनकी तरफ बढ़कर उनका रास्ता रोककर खड़ा हो जाता है। इतने में एक मदारी दाखिल होता है। अब देखिए ककड़ी वाला उनका रास्ता रोक के खड़ा हो गया, लेकिन ककड़ी किसी ने ले ली। अब एक मदारी दाखिल होता है, होकर अपने तमाशे से रंग जमा देता है। सब उसके इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं। मदारी बंदर का नाच दिखाता है। जैसा मदारी कहता बंदर वही करके दिखाता। नाच देखकर लोग खिसकने लगते हैं। देखिए क्यों खिसक रहे हैं, क्योंकि उनके पास देने के लिए पैसे नहीं। अगर उनके पास देने के लिए पैसे हैं तो वो पैसे दे के जाएँगे, है ना। ककड़ी वाले की आवाज़ लगाने पर मदारी गुस्से में ककड़ियों का टोकरा छीन कर फेंक देता है। जाहिर सी बात है उसका खेल देख के सब चले गए, उसे पैसे नहीं दिए तो उसे गुस्सा आएगा ही। जब उसे गुस्सा आता है वो क्या करता है, ककड़ी वाले के पूरे जो टोकरी है उसे उठा के फेंक देता है। सारी ककड़ियाँ बिखर जाती हैं। नुकसान होने पर ककड़ी वाले की मदारी वाले से तू तू मैं मैं होने लगती है, यानी मदारी से क्या होती है, तू तू मैं मैं, यानी लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। सब अपने ख्वांचे यानी जो उनकी दुकानें हैं उन्हें छोड़कर क्या है झगड़े में लग गए। मौका गनीमत जानकर उचक्के लोग, उचक्के लोग कहते हैं वो जो चोर चक्के होते हैं ना उनको ही कहा जाता है। उचक्के लोग ककड़ियाँ, लड्डू, है ना, रेवड़ियाँ, जो भी चीज़ थी लूटने में लग जाते हैं कि भाई अब हम लेके यहाँ से खिसक लें, ठीक है। अब लिखते हैं कुम्हार के बर्तन टूट गए। अब वहाँ पे भाई दुकान में चार चीज़ों, बाज़ार में चार चीज़ों का जिक्र हुआ है तो सिर्फ चार ही चीज़ें तो नहीं होंगी ना। तो वहाँ पे कुम्हार भी थे, उनके क्या हुए, बर्तन टूट गए। झगड़ा बढ़ता हुआ देखकर लोगों ने दुकानें बंद कर दी, ठीक है। कुम्हार ने ककड़ी वाले से के मुत, के मुखातिब करके, ककड़ी वाले को होना चाहिए, है ना, मुखातिब करके कहा कि मैंने क्या बिगाड़ा था, एक तो बाज़ार मंदा पड़ा है, ऊपर से मेरी दो टोकरियाँ तोड़कर मेरा नुकसान कर दिया, है ना। अब कहने का क्या मतलब हुआ कि भाई बाज़ार बंद पड़ा है, है ना, अगर बाज़ार बंद है, कुछ बिक नहीं रहा, कोई मुनाफा नहीं हो रहा, ऊपर से बेचारे ने जो लागत लगा के कुछ बनाया था वो भी क्या हो गया, टूट गया। तो ककड़ी वाले ने क्या कहा, ककड़ी वाले ने कहा कि मेरा तो दिवाला ही निकल गया है, उधार का पैसा लेकर माल लाया था, आज तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया। लड्डू वाले ने कहा झगड़े की शुरुआत तो तुमने ही की, अब खामोश रहो, है ना। तरबूज वाले ने कहा बस जो होना था सो हो गया, अब छेड़खानी मत निकालो, यानी अब और बातों में बातें मत निकालो, वरना ना तुम्हारे लड्डू बचेंगे ना मेरे तरबूज। ककड़ी वाले ने शहद और हमजोलियों से ककड़ी पर शेर कहने की बात कही तो वो ये जवाब देकर चले गए कि किसी पाया के मतलब जो बड़े शायर है ना, कि शायर से ज़ोर आजमाई कराएँ, हम दो नौ मश्क हैं, नौ मश्क कहते हैं नौसिखिया जो नए नए सीख रहे हैं ना। आ, ये हमारे बस का रोग नहीं है, यानी हमारे बस का काम नहीं है। अब क्या जैसे सबके पास कुछ ना कुछ है, देखिए ककड़ी वाले ने कोई आवाज़ नहीं लगाई है ना, क्योंकि उसके पास कोई शेर कोई डायलॉग नहीं है बोलने के लिए, तो वो शायर के पास गया है कि भाई आप में से ही कोई मेरे लिए एक अच्छा सा शेर बना दो। तो जो वो लोग थे उन्होंने मना कर दिया कि नहीं हमारे बस की बात नहीं है, हम नहीं बना पाएंगे।
दूसरे लोगों को जब ये मालूम हुआ कि ककड़ी वाला अपनी ककड़ियों पर शेर लिखवाना चाहता है तो लड्डू वाले ने कहा कि वही शेर क्यों नहीं याद कर लेते जो मदारी ने कहा था।
खा लो ककड़ी वकड़ी नहीं तो दूंगा लकड़ी। ठीक है, यानी उसने क्या कहा कि ये एक शेर वो बोल रहा होगा जब वो ड्रामा कर रहा होगा, क्योंकि हम ये खुलासा पढ़ लें, तो इसमें उसने बोला होगा कि भाई खा लो ककड़ी वकड़ी नहीं तो दूंगा लकड़ी। तरबूज वाले ने कुतुब फरोश की दुकान पर किताब देखते हुए कहा, मुलाहिज़ा कीजिए। क्या कहा कि किताब देखते हुए कहा मुलाहिज़ा कीजिए। तो उन्होंने शेर पढ़ा, दिल्ली में आज भीख भी मिलती नहीं उन्हें, कल अथा कल तक दिम, तक दिमाग जिन्हें ताज तख्त का, ये गालिबन मीर का शेर है है ना, कि उनको भीख भी नहीं मिलती, जिनको जो है तख्त और ताज का बहुत ज़्यादा गुमान था। ठीक है, क्यों? क्योंकि ये देखिए आगरा बाज़ार जो ड्रामा है हबीब तनवीर का, ये उन्होंने अकबर नज़ीर अकबराबादी जो है ना उनकी एक तरह से शायरी वगैरह को और उस दौर के हालात को लेकर इन्होंने ये लिखा है। ठीक है, तो नज़ीर अकबराबादी और मीर ये दोनों हम अस्र थे, एक ही वक्त के शायर थे दोनों। ठीक है, और नज़ीर अकबराबादी पैदा दिल्ली में हुए थे, लेकिन हालात ख़राब होने की वजह से अकबराबाद यानी वहाँ चले गए थे आगरा। और मीर तकी मीर पैदा आगरा में हुए थे, लेकिन हालात माश की जो ख़राबी थी उसकी वजह से वो दिल्ली आ गए थे। ठीक है, और इन दोनों ने क्या करा था, अहम जो अहमद शाह अब्दाली, नादिर शाह, इनके हमले हो रहे थे, इन सब चीज़ों को देखा था, कत्ल गारत को देखा था, खूनरेज़ी को देखा था। ठीक है, तो लिखते हैं कुतुब फरोश यानी किताब बेचने वाले ने कहा, सुबहान अल्लाह, सुना है मीर साहब, देखिए यहाँ आ भी गया है ना, मीर साहब को उन दिनों जुनून के दौरे पड़ने लगे हैं, यानी क्या हो गया, मीर साहब जो इस वक्त पागल हो गए हैं ना, जुनून के दौरे पड़ते हैं, पागलपने के दौरे पड़ते हैं। ठीक है, हम जोलियों ने कहा कि मीर ने इस शहर में क्या क्या ज़माने देखे हैं, अजीज़ों की बेवफाई देखी है, वतन छोड़ा है, घर छोड़ा है, दिल्ली छोड़ी है, है ना, दर्द दर दर की खाक छानी है, ईरानियों और तुरानियों के हमले देखे हैं। अभी मैंने बताया ना, अहमद शाह अब्दाली, नादिर शाह, ये सब क्या थे, ईरानी तुरानी थे, एक ईरान से आए थे, दूसरे तुरान से आए थे। ठीक है, अफ़गानियों, रोहिलियों, राजपूतों, है ना, इसके बाद जाटो, मराठों, इनकी दस्तबर्दगी भी देखी है। यानी देखिए क्या था, जब जो सल्तनत अंदर से ढीली पड़ने लगी थी अहमद शाह और इनके हमलों पे, तो जो लोकल लोग होते हैं ना, जो छोटे छोटे थे, थोड़े बहुत ताकतवर, उन्होंने भी हमले करना शुरू कर दिए थे, ठीक है। तो इन्होंने ये सारी चीज़ें देखी थी। आगे लिखते हैं, देखिए लिखते हैं, गली दिल्ली की गलियों में खून के बहते दरिया देखे थे, यानी नदियाँ खून की बह रही थी। इंसानों के सर कटोरों की तरह तैरते देखे थे, यानी इतना कत्ल गारत किया था अहमद शाह और नादिर शाह ने। दोनों अलग अलग वक्त में आए, लेकिन आए एक ही साथ है, मतलब कुछ साल के वक्फे से आए, इसलिए इन दोनों का नाम साथ ही लिया जाता है। तो इन्होंने कहते हैं जिस राह से गुजर जाते थे ना, उस राह से बस ये सबको मारते हुए जाते थे और लूटते हुए जाते थे। इनका मेन मोटिव था लूटना, ठीक है। लिखते हैं आगे, इन सबसे बढ़कर अपने घर के आ, मतलब क्या करा, इन सबसे बढ़कर अपना घर आँखों से, आँखों के सामने लूटता देखा, यानी उन्होंने अपने घर को भी लूटता हुआ देखा। अब आप जानते हैं मीर की हालत कितनी ख़राब थी, उनके अपने आ, जो पापा थे उनकी वफ़ात हो गई थी, तो खाने वाने के पैसे थे नहीं, और जो सौतेले भाई थे वो उनकी केयर नहीं करते थे, और जो सौतेले फिर ये घर छोड़ के गए सौतेले मामू पास, तो उन्होंने भी इनके साथ आ, बुरा बर्ताव किया। तो बहुत सारी परेशानियों को इन्होंने फेस किया है। लिखते हैं, घर जला सामने ऐसा कि बुझाया ना गया, यानी हमारा घर हमारे सामने इस तरह से जल गया कि हमें बुझाया ही नहीं बना, ठीक है। कुतुब फरोश ने कहा, सच कहते हो भाई, ये गर्दिशों का ज़माना है, मुझे तो ऐसा महसूस होता है कि ये सल्तनत मुग़लिया नहीं है, ठीक है। यानी मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा परेशानियाँ हम लोग फेस कर रहे हैं, तो इन परेशानियों को देखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि शायद हम लोग मुग़लिया सल्तनत में है ही नहीं, ठीक है। एक ज़बरदस्त कवि हेकल शेर बब्बर है, यानी एक बड़ा सा शेर है जो थोड़ा सा आ, कहते हैं कि जैसे बीमार हो गया है या इस तरह से है ना, जिस पर सैकड़ों कुत्ते क्या हैं, भौंक रहे हैं, उन पर हमला कर रहे हैं, है ना, और उसे ज़ख्मों को, अब जब उसे हमला कर दिया गया है तो क्या हो गया, उसके ऊपर ज़ख्मी ज़ख्मी ज़ख्म हो गए, तो ज़ख्मों से चूर और लाचार देखकर आसमान से चील और गिद्ध भी वहाँ जमा हो गए उस शेर को खाने के लिए, है ना। कि मतलब कहने का ये कि पहले एक ताकत थी जिसको क्या करा है, कुत्तों ने हमला कर दिया है, यानी मुगलिया सल्तनत को कह रहे हैं कि वो शेर है, उस पर हमला किसने किया, कुत्तों ने, यानी कि ईरानियों और तुरानियों ने। और उसके बाद कह रहे हैं जब वो बेचारा घायल हो गया है तो अपने ही मुल्क के जो इस तरह से गीदड़ और चील थे, है ना, उनको बोला है कि वो लोग भी हमला करने लगे थे अपनी रियासतें बनाने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से बेचारा वो जो शेर है वो क्या हो गया है, बहुत ज़्यादा सुस्त हो गया है, है ना। और ठोनी मार मार कर उसकी तगाबोटी कर रहे हैं, और वो शेर है कि ना तो उससे कराहे की मोहलत मिल रही है और ना मर जाने का आ, मतलब ना उसे मर जाने का मौका मिल रहा है और ना ही उसे तकलीफ़ में आह करने की मोहलत मिल रही है। ये सुनकर शायर ने कहा, ये ज़माना, सॉरी, ये ज़बां और ये अंदाज़ गुफ्तगू तो गुफ्तगू हम तो सिर्फ़ नाम के शायर हैं, आप तो बात बात पर शायरी करते हैं। कुतुब फरोश ने कहा, मियाँ, ये सब आपकी सोबत का असर है। हम जोली शायरों ने शायर साहब से उनके दीवान का मुकम्मल हो जाने की बात पूछी तो शायर ने कहा कि शायर का कलाम तो उसकी ज़िंदगी के साथ मुकम्मल होता है, लेकिन इतने शेर ज़रूर हैं कि किताबी शक्ल में आ जाएँ, ठीक है? यानी अब क्या हुआ यहाँ पे, अब कुतुब फ़रोज़ जो हर बात में कुछ ना कुछ बोल रहे थे इस अंदाज़ से तो वहाँ पे जो शायर थे उन्होंने कहा, भाई, हम तो सिर्फ़ नाम के शायर हैं, आप तो सचमुच शायर हैं क्योंकि आप हर बात में मतलब शेर बोल रहे हैं। तो उन्होंने कहा, नहीं जी, नहीं, ये तो आपकी सोहबत का असर है, इंसान जैसी सोहबत में रहता है वो उसी के अंदाज़ और बयान को इख्तियार कर लेता है, ठीक है? तो अब वहाँ पे जो शायर साहब थे उनसे कुछ लोगों ने पूछा कि भाई आपका दीवान कब तक मुकम्मल हो जाएगा? तो उन्होंने कहा भाई देखो इंसान शेर कहना तो जब जो भी उसका फेवरेट काम है वो वो तभी बंद करता है जब वो मर जाता है है ना? मैं शायर हूँ, मेरा काम है शेर कहना, लेकिन अब मेरा आखिरी शेर तो उस दिन होगा ना जिस दिन मैं मर जाऊँगा। लेकिन हाँ इतने शेर ज़रूर हो गए हैं मेरे पास, इतने अशार इकट्ठा हो गए हैं कि उनको दीवान की शक्ल दी जा सके, ठीक है? लेकिन इतने शर्त ज़रूर हो गए कि उन्हें किताबी शक्ल दी जा सके। कुतुब फरोश ने कहा, आपने मुझसे ज़िक्र तक नहीं किया, कल ही मुसवदा मेरे यहाँ पहुँचा दीजिएगा। मुसवदा मतलब होता है जो आपने तैयार किया है, खाका एक तरह से जो उसका बिना छपा हुआ है, उसे आप मुझे भेज दीजिएगा तो मैं क्या करूँगा, उसे छपा दूँगा, है ना। शौदा और बेनज़ीर दोनों ने एक दूसरे को अपना तारुफ़ कराया। शौदा के कहने पर बेनज़ीर ने कहा कि मैं जो अब क्या है, शोधा के कहने पर नज़ीर साहब ने क्या कहा आ, कहा कि कुछ सुनाइए तो कहते हैं नज़ीर साहब ने कहा जो सुनाए जा रहा रही हूँ उसे आप बीती समझ कर सुनिएगा, ठीक है। और शोधा के सुन कर शोधा ने क्या करा, सुनकर आप बीती की दाद दी और कहा कि ये सुनकर मियाँ नज़ीर से मुलाकात की ख्वाहिश पैदा होती है। मतलब इतना अच्छा आपने बताया है कि इसे सुनने के बाद बिना मियाँ नज़ीर से मिलने का मन करता है, लेकिन आपकी मुलाकात के आगे सारी दुनिया हमारे लिए ही यानी छोटी है। दरोगा बेनज़ीर को एक तरफ बुलाकर अंदर जाने की इजाज़त चाहता है, लेकिन बेनज़ीर तबीयत नासाज होने की वजह से इनकार कर देती है, ठीक है, वो मना कर देती है कि नहीं मुझे नहीं जाना है। दरोगा ककड़ी वाले के पास जाकर कहता है, तुम लोग शहदेपन पर उतर आए हो। ककड़ी वाले ने कहा कि मैं बेकसूर हूँ, लड्डू वाला मुझे मारने के लिए खड़ा हो गया, ठीक है। और तो उसने बताया कि भाई लड्डू वाले मारा, तो दरोगा जी ने कहा मेरे आदमी तहकीक कर रहे हैं कि झगड़े झग जो झगड़ा है, झगड़े की बुनियाद कौन आदमी है, ठीक है। अब यहाँ पे ये बात ख़त्म होती है कि भाई जो झगड़ा शुरू हुआ था उसके बारे में तहकीक हो रही है, दरोगा साहब आ गए हैं। अब फिर फ़कीर गाता हुआ आ जाता है कि भाई जो पैसा है यही सब कुछ करवाता है, है ना। अगर पैसा नहीं है इंसान के पास तो उसके पास कुछ नहीं है, और पैसा है तो सब कुछ है, ठीक है। ये सब वो गाता हुआ चला जाता है। फ़कीर का गाना सुनकर ककड़ी वाला हसरत से कहता है कि काश कोई मेरी ककड़ियों पर भी नज़्म लिख देता। वो फ़कीरों को आवाज़ लगाता है, लेकिन फ़कीर जा चुके होते हैं और उनका गाना फ़िज़ाओं में देर तक गूंजता रहता है और पर्दा गिर जाता है। इस तरह से ये पहला एक्ट जो है वो आपका क्या होता है, ख़त्म होता है कि उस बेचारे ककड़ी वाले को अपनी ककड़ियों पर क्या करना है, गाना लिखवाना है, लेकिन फ्री में तो कोई भी काम नहीं करेगा, इसलिए सब लोग उसे टाल के चले जाते हैं। यहाँ से उसका दूसरा एक्ट शुरू होता है तो लिखते हैं कि फ़कीर पर्दे के पीछे से खड़ा होकर बंजारा नामा सुनाता है। सुबह का वक्त है, कुछ दुकानें खुल रही हैं, कुछ दुकानें बंद हैं, ठीक है। फेरी वाले की आवाज़ें गूंज रही हैं। ककड़ी वाले ने पूछा, आज सुबह ही सुबह सिपाही बाज़ार में क्यों चक्कर लगा रहे हैं? लड्डू वाले ने जवाब दिया कि तुझे पकड़ने आए हैं। ठीक है, अब अगले दिन की बात हो रही है तो वहाँ पे उन्होंने देखा कि भाई ये क्यों चक्कर लगा रहे हैं, तो उस लड्डू वाले ने कहा तुझे पकड़ने आए हैं। ककड़ी वाला बोला, अब ककड़ी वाले ने क्या बोला, आने दे, अच्छा है, पकड़ कर हवालात में बंद कर देंगे, आराम से खाकर मौज करेंगे, है ना, क्योंकि गरीबी का आलम है, पैसे ही नहीं बन पा रहे, तो कह रहे हैं कि अच्छा है पकड़ लेगा तो हम क्या करेंगे, मज़े करेंगे, ठीक है, खाना पिया खाना पीना मज़े से हो जाएगा। पतंग वाला मियाँ नज़ीर के साथ तैराकी का मेला देखने गया तो दुकान बंद रही, वापस आया तो देखता है कि दुकान का जुर्माना हो गया है, क्योंकि लड़ाई झगड़ा हुआ था तो सबका जुर्माना आ गया, लेकिन उनकी दुकान तो बंद थी। बर्तन वाले ने कहा, तुम कह देना कि मेरी दुकान बंद थी और मैं ही इसकी गवाही दे दूंगा। ठीक है, ये बात यहाँ ख़त्म हो गई। अब एक लड़का पतंग खरीदने आता है। पतंग फरोश यानी पतंग बेचने वाले ने मुख्तलिफ़ किस्म की पतंगों के नाम उसे गिनवाए और कहा कि भैया कौन से पतंग चाहिए है। लड़के ने कहा, मैंने तो इन पतंगों के नाम ही पहली बार सुन रहा हूँ, यानी मैंने इनकी नाम तो कभी सुने ही नहीं है, मुझे तो आप सीधी सादी दो धारियाँ दे दो, है ना, यानी जो दो धारी वाली पतंगें होती हैं नॉर्मल वो दे दो। पतंग वाले ने पच्चीस कौड़ी में दो धारियाँ पतंगें दे दी उसे। लड़का पतंग लेकर बाहर जाता है तो एक फ़कीर हरी कनफी पहने खड़ा रो रहा है। पतंग वाले ने उसे पहचान कर कहा, ए मंजूर हुसैन क्या हाल, मंजूर हसन क्या हाल है। ठीक है, अब वहाँ पे बीनी प्रसाद एक आदमी है, उन्होंने कहा कि एक साल से हमने तो इसको किसी से बात करते आ, नहीं सुना है। ठीक है, इतने में मियाँ नज़ीर की नवासी उछलती कूदती आती है। पतंग वाले ने उसे आवाज़ लगाई, वो दौड़ती हुई चली गई, यानी उनके पास नहीं आई और वापस आकर वापसी पर एक खिलौना साथ लाई और पतंग वाले से बात करती हुई चली गई। मदारी रीछ लिए दाखिल होता है। इसके पीछे बच्चों की आ, इसके पीछे पीछे बच्चों की भीड़ रीछ का नाच देखने के लिए दौड़ी आती है। उम्मीद करती हूँ यहाँ तक तो आप सबको क्लियर होगा कि भाई एक के बाद एक, एक के बाद एक नई नई कहानियाँ उसमें वो ऐड कर रहे हैं कि भाई इस तरह से बाज़ार का माहौल है, है ना। फिर उसमें रीछ आ, फिर वही मदारी आ जाता है क्या लेके, रीछ लेके, और बच्चों के पीछे उसके भीड़ लगी है क्योंकि बच्चे रीछ का डांस देखना चाहते हैं। आगे लिखते हैं, पतंग वाले ने बेनी प्रसाद से कहा कि हाल ही का वाक़या है, यानी हाल का ही वाक़या है, क्या रुपयों की थैली नवाब सादत हसन खा, अली ख़ान के पास एक आदमी आया, ठीक है, और उसने आके क्या कहा, आ, उसने आकर कहा, रात भर रुपयों घर में रहा, इसी वजह से मियाँ नज़ीर को नींद नहीं आई और जवाब में कहा, कहला भेजा कि ज़रा से ताल्लुक़ से तो ये हाल है, अगर ज़िंदगी भर का साथ हो गया तो ना जाने क्या होगा, है ना। भाई फ़िक्र की मुझे से उन्हें नींद नहीं आई तो उन्हें लगा कि भैया ये तो मामला ख़राब है। बहुत से बुलावे आए मगर वो आकर आ, मतलब वो आगरा छोड़ के नहीं गई। किसकी बात हो रही है? नज़ीर साहब की बात हो रही है ना, नज़ीर अकबर आबादी की। वो आगरा छोड़ कर नहीं गए, आगरा से ना टले, हर बार टाल मटोल कर देते थे, यानी कोई ना कोई बहाना बना देते थे, है ना, कि मैं तमाम मैं माशा भर का आ, फ़िल्म चलाने वाला हूँ, मतलब बहुत छोटा आदमी हूँ, है ना, मेरी क्या मजाल, बस यहीं बैठे बैठे दुनिया देख ली है। फ़कीर आदमी नामा गाता हुआ अंदर से आता है, ठीक है, यानी नज़ीर साहब की बात कर रहे हैं कि वो सब क्या है, बहाना बना देते हैं, वो आगरा छोड़कर बाद में कहीं नहीं गए, ठीक है। और फिर अब क्या होता है, उन्हीं की नज़्म है आदमी नामा, जितनी भी ऊपर नज़में आई हैं सारी उन्हीं की हैं, ठीक है। आदमी नामा गाते हुए अंदर से आता है और स्टेज पे आके सब लोग गाता है जब वो, तो सारे लोग भी उसी के साथ गाने लगते हैं, क्योंकि आदमी नामा उनकी बहुत अच्छी नज़्म है। बाकी उनकी सारी नज़में जितना भी इन इसमें जिक्र आ रहे हैं उनकी सारी नज़में बहुत अच्छी हैं, ठीक है। और उन क्योंकि जब कोई चीज़ हमें आती है और सामने वाला बहुत अच्छी आवाज़ में गा रहा होता है तो हम भी उसके साथ गुनगुनाने लगते हैं, इसलिए सारा जो वहाँ पे लोग थे स्टेज के नीचे जो बैठे हुए थे देख रहे थे, वो सब भी उसको गाने लगते हैं और पर्दा गिर जाता है। इस तरह से ये होता है हमारा कंप्लीट। अब यहाँ पे आपके सवाल जवाब आते हैं, तो यहाँ लिखा हुआ है कि भाई ड्रामे के पहले एक्ट में बाज़ार की बेरौनकी का क्या मंज़र स्टेज किया गया, क्या दिखाया गया। तो आपको पता है कि भाई बाज़ार में सब लोग बैठे हैं, आवाज़ लगा रहे हैं, लेकिन कोई भी उनके पास नहीं आ रहा है, ठीक है। लिख के आगरा बाज़ार से लोग बेनियाजी, आगरा बाज़ार से लोग बेनियाजी से क्यों गुज़र जाते हैं, क्यों गुज़र जाते हैं? क्योंकि वहाँ पे पैसे वैसे है नहीं, है ना, रोज़गार है नहीं अच्छा, इसलिए सब बेचारे अपने रोज़गार की तलाश में लगे हुए हैं और वहाँ से बेनियाजी से गुज़र जाते हैं, ठीक है। बंदर लिए मदारी ने अपने तमाशे से क्या रंग जमाया था, तो जैसा जैसा वो कहता था वैसा वैसा बंदर करता जाता था, तो सारे लोग बड़े ग्रुप बना के वहाँ खड़े हो गए थे। अगला सवाल देखिए लिखा है, बाज़ार में झगड़े का नक्शा क्या नक्शा पेश आया, तो बताइए कैसे नक्शा पेश आया कि मदारी ने ककड़ी वाले को फेंक, उसकी टोकरी फेंक दी, उसके बाद लड्डू बिखर गए, सारी तरह से इस तरह से लड़ाइयाँ शुरू हो गई। हमजोलियों ने मीर साहब के बारे में क्या बताया था, तो उन्होंने बताया था कि मीर साहब ने कितनी परेशानियों को फेस किया है, कितनी प्रॉब्लम्स को देखा है, वो सारी चीज़ें उन्होंने वहाँ बताई थी। आगे लिखा है, कुतुब फरोश ने सल्तनत मुग़लिया के बारे में क्या ख़याल पेश किया था, तो उन्होंने पेश किया था कि भाई वो एक बहुत क़वी हुकूमत थी, बहुत बड़ी हुकूमत थी, लेकिन मतलब एक शेर के मानिंद थी, लेकिन जब वो थोड़ा बुढ़ा हो गया शेर, है ना, जब वो खस्ता हाली पे आ गया तो जो आसपास के कुत्ते थे उन्होंने क्या कर दिया, हमला कर दिया और उसे ज़ख्मी देखकर गीदड़ और चीलों ने भी हमला करना शुरू कर दिया, गिद्ध चील ये सब भी वहाँ आ गए, ठीक है। आगे लिखते हैं, देखिए रुपये पैसे के मुतालिक नज़ीर की क्या बेनियाजी बयान की गई है? तो वो उन्होंने कहा था कि मुझे पैसों वैसों की कोई ज़रूरत है नहीं, है ना? अगर उनके पास पैसा आता है तो बेचारे घबराहट के मारे सारी रात जगते रहते कि कहीं पैसे इधर से उधर ना हो जाए, कोई चुरा ना ले, माहौल इतना ख़राब है। इसकी वजह से उन्होंने क्या कहा था कि भैया हम नहीं आएंगे, हम गरीबी में ही ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपके कवायद का काम दिया गया ग्रामर, तो ये फिर आपके मुहावरे वगैरह इसे आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे अमली कान में ये दिया गया है कि ड्रामे में पतंग की जो मुख्तलिफ़ किस्में बताई गई हैं उनके नाम लिखिए, तो यहाँ आप लिख सकते हैं, ये ये बताई गई हैं, ठीक है। इस तरह से ये आपका नस्र का जो किताब है पूरी कंप्लीट होती है। इसमें सिर्फ अब आपको दो नज़में और पढ़नी है, एक तो परछाइयाँ हैं और एक और है शायद मसनवी है वो उनकी मीर की अपने घर का हाल है ना, मुझे याद नहीं एग्जैक्टली, यही दो चीज़ें आपको पढ़नी है बस। वो दो वीडियो मैं आपकी और बना दूँगी। उसके बाद जो आपकी धनक बुक है उसके चार पांच चैप्टर हैं उनकी अलग से वीडियो बना दी जाएगी इंशाल्लाह। इस तरह से ये आपका सिलेबस कंप्लीट होता है। आप लोग से बार बार यही रिक्वेस्ट है कि भाई अपने फ्रेंड्स के साथ है ना, अपने अगर कोई आपके जूनियर या सीनियर है तो उनके साथ चैनल को, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उनको भी इससे हेल्प मिल सके, ठीक है। और आपको वीडियो कैसी लगी है अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें कमेंट में। अगर पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप लोग मुझे कमेंट कर लीजिएगा, मैं आपका जवाब ज़रूर दूंगी। Thank you for watching.